हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel CSIR NET June 2024, जो कि जुलाई में एग्जाम हुआ था। उसका जो कट ऑफ होने वाला है उसके ऊपर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किए थे कि सर इसका कट ऑफ एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है, प्लस सर स्कोर कार्ड कब रिलीज हो सकता है, रिजल्ट कब तक आएगा। तो स्टूडेंट आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पिछले 10 साल के जो कट ऑफ रहे हैं और उसको एनालिसिस करके बताऊंगा कि इस बार कट ऑफ क्या हो सकता है और on an average cut off कितना रहता है। तो स्टूडेंट कैटेगरी वाइज होने वाला है ये सब कुछ एनालिसिस, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक एक्सेल टेबल बताऊंगा, फिर इसी का ग्राफ बताने वाला हूं। तो एक्सेल टेबल में हम दिसंबर 2014 से जून 2023 के कट ऑफ को डिस्कस करेंगे। तो जितने भी अनरिजर्व्ड स्टूडेंट हैं, मतलब जो लाइक जनरल कैटेगरी में आते हैं, उनका कट ऑफ 108, 109, 96, 98, 114, 107, 111, 96, 112, 96, 100, 119, 109, 107, 106, 106, मतलब ये कट ऑफ रहा है। तो अगर इन सब का एवरेज आउट भी कर दिया जाए तो अराउंड 105 नंबर के आसपास आता है, है ना, मतलब 104, 105 के नंबर आसपास इसका एवरेज आउट आता है। तो ये आ, मतलब जो जनरल कैंडिडेट है उनके लिए रहा है। जनरल नेट का कितना कट ऑफ रहा है सुनिए, मैंने jrf का बताया था। अब जनरल नेट की बात करते हैं तो नेट के अंदर 97, 98, 87, 88, 102, 96, 100, 87, 101। तो कुल मिला के अगर आपका स्कोर, मतलब यहाँ पे अगर रेंज देखी जाए तो रेंज मिनिमम रही है 87 और मैक्सिमम जो रहा है वो 107 रहा है। मतलब 87 से 107 के बीच में कट ऑफ रहा है और इसका एवरेज आउट कर दिया जाए तो अराउंड 92 से 95 के बीच में एवरेज मार्क्स रहे हैं जनरल स्टूडेंट नेट के लिए। jrf का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। और jrf का अगर रेंज देखा जाए तो मिनिमम जो कट ऑफ गया है वो 96 का गया है और मैक्सिमम जो कट ऑफ गया है वो अराउंड 119 मार्क्स का गया है, जो कि दिसंबर 2016 में एग्जाम हुआ था। तो रेंज की बात करी जाए तो इसमें 96 से 119 के बीच में jrf का कट ऑफ रहा है और इसका अगर एवरेज कर दिया जाए और इन सभी मार्क्स का तो अराउंड 105, 104 के आसपास रहा है, मतलब 106 मान के चलिए ज्यादा से ज्यादा, तो ये रहा है। अगर मैं ओबीसी कैंडिडेट की बात करूं jrf के लिए तो ओबीसी कैंडिडेट का jrf का स्कोर आप यहां देख सकते हैं, जहां पर मैक्सिमम 101 नंबर गया है और अगर मिनिमम jrf की बात करी जाए तो स्टूडेंट 81 मार्क्स का यहां पे मिनिमम मार्क्स का गया है और अगर इन सभी को एवरेज आउट कर दिया जाए तो अराउंड 88 से 90 मार्क्स के बीच में jrf का कट ऑफ रहा है ओबीसी कैंडिडेट का, मतलब थोड़ा सा मान सकते हैं हल्का सा यहाँ पे 92, 93 के आसपास हो सकता है। अगर अब मैं ओबीसी नेट एग्जाम की बात करूं तो यहाँ पे मिनिमम कट ऑफ 73 मार्क्स गया है और मैक्सिमम जो गया है वो अराउंड 93 मार्क्स गया है और अगर इसको एवरेज आउट कर दिया जाए तो अराउंड 86, 85 मार्क्स के आसपास बैठता है।
अगर मैं एससी कैंडिडेट की बात करूं तो सुन, एससी कैंडिडेट की बात करी जाए तो यहाँ पे जो जेआरएफ का कट ऑफ है वो मैक्सिमम 94 मार्क्स गया है और मिनिमम की बात करी जाए तो मिनिमम यहाँ पे 62.5 गया है। तो एवरेज की बात करी जाए तो 94 से 62 के बीच में यहाँ पे रहा है। अगर इन सभी मार्क्स को एवरेज आउट भी कर दिया जाए तो अराउंड 75 के आसपास, मतलब 70 से 75 के आसपास कट ऑफ रहा है। अगर बात करी जाए एससी नेट के बारे में, ये तो मैंने जेआरएफ का बताया, अगर नेट की बात करी जाए तो सुन, नेट के अंदर एससी कैंडिडेट अगर है तो मैक्सिमम जो कट ऑफ गया वो 85 गया और मिनिमम 56 गया है। तो 85 और 56 की रेंज में रहा है और अगर इसको सबको एवरेज आउट कर दिया जाए तो अराउंड 70 के आसपास इसका कट ऑफ आएगा, है ना। तो ये 70 71 के आसपास रहेगा। तो अगर एसटी कैंडिडेट जेआरएफ की बात करी जाए तो मैक्सिमम 70 गया है, मिनिमम मार्क्स की बात करी जाए तो मिनिमम 50 मार्क्स दिख रहा है, तो 50 से 70 के बीच में कट ऑफ रहा है अगर एसटी कैंडिडेट है नेट के लिए। और अगर इसको एवरेज भी कर दिया जाए तो अराउंड 57 58 मार्क्स के आसपास यहाँ पे बैठता है, है ना। अगर पीडब्ल्यूडी जेआरएफ की बात करी जाए तो मैक्सिमम 76 गया है और मिनिमम 50 गया है। अगर इसको एवरेज भी कर दिया जाए तो अराउंड 62 65 के आसपास आता है, पर नॉर्मली पिछले कुछ सालों में 50 मार्क्स का कट ऑफ ही रह रहा है। अगर आप पीडब्ल्यूडी नेट एलएस की बात करी जाए तो 50 मार्क्स ऑन एन एवरेज यहाँ पे दिख रहा है आपको। अगर इसका ग्राफ की बात करी जाए तो ये ऊपर जो है ये जनरल नेट जेआरएफ की बात कर रहा है। तो अगर यहाँ पे अगर इसको देखा जाए तो सुन जो मार्क्स है वो 108 से 96 के बीच में वेरी कर रहा है, है ना। लास्ट में शायद ये थोड़ा कम भी गया है, पर इसको एवरेज आउट करें तो मैंने आपको बोला है कि अराउंड 105 के आसपास कट ऑफ जाता है नेट जेआरएफ का जनरल कैंडिडेट के लिए। अगर नेट एलएस की बात करी जाए, ये सभी दसों साल का मैं ग्राफ बना के रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो स्टूडेंट ये आप इस ग्राफ से समझ सकते हैं। अलग अलग कैटेगरी वाइज हमने ग्राफ बना रखा है। तो जो ब्लू कलर का है ये नेट जेआरएफ और नेट एलएस का है। इसी प्रकार से जो हमारे पास ये येलो कलर दिख रहा है ये ओबीसी जेआरएफ और ओबीसी नेट का है। ऑरेंज वाला जो है वो एससी जेआरएफ और एससी नेट का है, है ना। अगर आपको नहीं दिख रहा तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट हमने लगा रखा है, आप देख सकते हैं। इसी टाइप से एसटी जेआरएफ और एसटी नेट का हमने ग्रीन कलर में दिखा रखा है और पर्पल कलर में हमने पीडब्ल्यूडी का दिखा रखा है। तो अगर आप यहाँ पे एवरेज की बात करी जाए तो मैं एवरेज को एक टेबल की फॉर्म में दिखाना चाहूंगा। अगर इन सबका एवरेज मार्क्स की बताऊं तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप नेट जेआरएफ फर्स्ट कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैंडिडेट का 100 से 110 के बीच में हो सकता है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात करें तो 90 से 95 हो सकता है। ओबीसी कैंडिडेट भी 90 से 95 हो सकता है। एससी कैंडिडेट का 72 से 75 हो सकता है। अगर एसटी कैंडिडेट की बात करें तो 55 से 60 के बीच में हो सकता है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की बात करें तो 50 से 55 हो सकता है। अगर आप कैटेगरी 2 की बात करें जो कि नेट एलएस है, जहां पर आप असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए एलिजिबल है, वहां पे 90 से 98 के बीच में जेआरएफ का कट ऑफ जा सकता है। 85 से 90 के बीच में एलएस का कट ऑफ जा सकता है। 80 से 85 का ओबीसी का कट ऑफ जा सकता है। एंड 60 से 65 जो है वो एससी कैंडिडेट का जा सकता है। 50 से 55 जो है वो एसटी कैंडिडेट का जा सकता है और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का 50 मार्क्स के आसपास जा सकता है। थर्ड कैटेगरी इस बार इंट्रोड्यूस की गई है जो कि सिर्फ ओनली पीएचडी है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे जो जनरल कैंडिडेट है उसका अबव 75 कट ऑफ जा सकता है।
एंड uh, अगर आप यहाँ पे नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो अबव 70 मार्क्स आपका कट ऑफ जा सकता है। अगर आप बात करें यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट की तो अबव 65 मार्क्स कट ऑफ जा सकता है। अगर बात करें एससी कैंडिडेट का तो अबव 50 मार्क्स कट ऑफ जा सकता है। अगर कोई एसटी कैंडिडेट है अबव 40 मार्क्स यहाँ पे कट ऑफ जा सकता है। This is the expected cut off जो कि मैंने पिछले 10 साल को एनालिसिस करके आपको बताने की कोशिश करी है। वैसे आपको क्या लगता है कि इस बार का जो कट ऑफ है वो कितना जा सकता है, प्लस स्कोर कार्ड कब रिलीज हो सकता है और कट ऑफ कब रिलीज हो सकता है, तो ये भी मैं आपको बताता हूं। पर आप अपना यहाँ पे जरूर बताइएगा कि आपका क्या यहाँ पे लगता है कि इतना हो सकता है और डेट क्या हो सकती है। वैसे मेरे हिसाब से स्कोर कार्ड जो है वो सेकेंड वीक ऑफ सितंबर 2024 में रिलीज कर दिया जाएगा, मतलब टीचर्स डे के आसपास मुझे लगता है कि आपका स्कोर कार्ड रिलीज हो जाना चाहिए। एंड अगर बात करी जाए कट ऑफ के बारे में तो कट ऑफ कब रिलीज होगी, मतलब फाइनल रिजल्ट कब आ जाएगा, तो मुझे लगता है फोर्थ वीक ऑफ सितंबर या हम बोल सकते हैं एंड ऑफ सितंबर आपका ये वाला भी रिलीज कर दिया जाएगा, मतलब फाइनल रिजल्ट आपको रिलीज कर दिया जाएगा। तो यार ये सब बातें मैं आप सभी को इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था। बाकी CSIR NET पे जन्माष्टमी का ऑफर हमने भी दिया है, अगर आप हमारे कोर्स को लेना चाह रहे हैं तो सिक्स ट्रिपल नाइन में आप ले सकते हैं, जहां पर live recorded PDF, DPP, combat series सब कुछ आपको मिलता है। अगर जून 2025 की तैयारी करना चाह रहे हैं तो टेन ट्रिपल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। अगर आप IIT JAM 2025 की तैयारी करना चाह रहे हैं तो जन्माष्टमी ऑफर पे आप हमारे कोर्सेज को फोर ट्रिपल नाइन में बाय कर सकते हैं। अगर 2026 की बात करी जाए तो एट ट्रिपल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। सुनिए हमारी बुक्स है जो कि अमेजॉन और फ्लिपकार्ट के अलावा हमने मैथ्स केयर ऐप पे भी अवेलेबल करा दी है, जो कि बहुत मिनिमम प्राइस में हम आपको इन बुक्स को दे रहे हैं, तो इन बुक्स को आप बाय कर सकते हैं। जो जनरल एप्टीट्यूड की बुक है वो 350 में आपको मिल जाएगी। IIT JAM की जो बुक है वो भी 350 मिल जाएगी। CSIR NET की बुक आपको 450 मिल जाएगी। पर सुन ये हमारे पास यहाँ पे जो स्टूडेंट ने सब्सक्रिप्शन ले रखा है उनकी तो बहुत मिनिमम प्राइस में हम उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो शॉर्ट नोट्स की बुकलेट आपको 200 में मिल जाएगी। अगर आप मैथ्स केयर के स्टूडेंट हैं तो 150 में आपको मिल जाएगी। तो कॉम्बो भी हमने यहाँ पे दे रखा है, तो इनको आप बाय कर सकते हैं। बाकी अगर आप मैथ्स केयर ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जो कि एंड्रॉइड एंड iOS पे अवेलेबल है। कैसे मैथ्स केयर ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेना, इसका वीडियो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। ये टेलीग्राम है, इसमें जुड़ जाइए, क्लासेस की अपडेट्स मिलती रहती है और स्टूडेंट यहाँ पे जाके चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप CSIR NET पे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं इसकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी पे, तो इसकी वीडियोस यहाँ जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।